नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने स्टेडी चैनल एक्जाम ग्यान मंतरा में तो दोस्तों राजश लेकपाल परिक्षा के लिए प्रीएस के हम लोग पेपर्स को कवर कर रहे थे उसी क्रम में लेकपाल परिक्षा 2015 के दुत्य पाली के पेपर को हम लोग कवर करेंगे जिसमें ग्राम समाज बिकास और ग्रामिट जानकारी के 25 कॉस्चन रहने वाले हैं important सारे question है अगर आप लेकपल परक्षा ही तयारी कर रहा है सारे question जरूर देखना इसी pattern पे आपको आपकी अगली परक्षा जो होगी लेकपल परक्षा जो 78-82 आपकी पोस्ट है ठीक है इसी pattern पे आपको question फिर से देखने को क्योंकि मिलने वाले हैं clear तो जिन लोगों ने अभी तक उन वीडियो को नहीं देखा है आप वीडियो के section में जाके उनको देख सकते हैं और important है दोस्त प्रीवियस के आपको पता होगा किसी भी एकजाम की आप तो यारी कर रहे हैं तो previous के question कितने ज़्यादा important रहते हैं उनको जरूर देखें आप साथी साथ जो लोग channel पर भी नए है channel पर आप नए है अगर तो हमारे telegram group को join कर सकते हैं description में आपको उसकी link मिल जाएगी channel को अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया है भी या subscribe कर लेना notification bell पर click करके उसको all पर set कर लेना जिससे जो भी important update आता है notification आता है आपके पास सबसे पहले पहुँच जाएगा clear तो चलिए दोस्तों question स्टार्ट करते हैं साथी साथ देखो आप लोग book का कहते हैं मुझसे बार बार कि सर्थ book बताएं और practice set बता दे हैं कि कौन सी book या फिर practice set का हम लोग यूज करें अपनी लेकपाल पर इच्छा के लिए तो दोस्तों देखो मुझे तो देखो one of the best book लगी चक्चू publication किये complete guide है क्यों किये इसमें आपका जो भी slavers के उसके according slavers के according देखो सब कुछ कवर किया गया है सब कुछ आपको इसमें cover मिल जाएगा previous का एक paper ही इसमें दिया गया है solid paper और 1200 important इसमें question जो रहते हैं वो दिये गया है mcq type में साधी साथ ये इसका slavers दिया गया है आपका 2016 का paper current affair, राजश प्रभाग की जानकारी, Hindi, math आपकी जी के उसके बाद gram विकास updated सारा इसमें material दिया गया है description में मैं इसकी link दे रहा हूँ, अगर आप इसको लेना चाहा है description में जाके आप इसको ले सकते हैं बहुत ही अच्छी किताब है, ठीक है complete हो जाएगा आपका पूरा slavers चलिए, तो पहला question देख लेते हैं करेंगे, ज्यादा time में लेंगे हम लोग तैसील इसतर पर सरकारी निकायों को क्या कहा जाता है ये question देखो, repeat हुआ है question ठीक है, पंचायत समित्य उत्तर हो जाएगा अपना 2011 की जंगरना के अनुसार उत्तर पुदेश का सबसे अधिक जंसंख्या वाला शहर कौन सा था ठीक है, ये थोड़ा अच्छा question है question number 78, कानपुर्था इन चार में से हाली में किंदर शरकार को प्रस्तुत की गई सी रंगराजन रिपोर्ट के अनुसार कोई ब्यक्ती जो ग्रामीड शित्रों में कितने रुपए से अधिक खर्च करता है उसे गरीब नहीं समझा जाएगा तो भही ये 32 रुपए से जादा जो खर्च करेगा उसे गरीब नहीं समझा जाएगा सुन लिया, सभी अमीरों ने ठीक है मजाग था ये जोकसा पार्ट उत्तर प्रदेश के निम्लके सहरों में से किस से पीतल उत्पादों का अधिकतम निर्याद किया जाता है तो या आप सभी को इसका उत्तर पता होगा मुराद आवाद अपना अंसर हो जाएगा अपसन नमबर A उत्तर प्रदेश में कितने जिले हैं सेविंटी फाइब जिले हैं भहिया सबको पता है ठीक है पेपर जातना देखो टफ आया नहीं था ये अम बेटकर बिसीस रोजगार योजना की अंतरगत पर योजना की एकाई लागत किस से कम नहीं होनी चाहिए पचास जार रुपए से कम नहीं होनी चाहिए चले नय सुल्तानपुर नय सामाज़े के बान की योजना की कुशल कारपड़ाली के लिए केंदेकरत डाटाबेस की समस्या का समाधान करने की पहली की है किस न की है नैसनल इन्फॉमेटिक सेंटर अगला कॉस्चन देखें उत्तरमध रेलवे का मुख्याले कहां पह है इलाहवाद में है उसके बाद भारत में इस्थित किस सहर को बिश्चु का सबसे पुराना शहर माना जाता है बारान सी चमणों के लिए प्रिसिद जले बताना है आपको आगरा और कानपुर ठीक है आप एक पैटरन इसमें देख रहे होंगे ग्राम बिकास बाला जो पार्ट था मैं कई बार इसमें आपको बता चुका हूँ तीन पार्ट से भहिया कॉस्चन बनते हैं ग्राम बिकास से यूपी जी के से और बेसिक अगरिकल्चर से ठीक है कुछ लोग कह रहे हैं अरे सर पच्चीस ही कॉस्चन ग्राम बिकास से आते हैं दोस्त पच्चीस नहीं आते हैं आप खुद पेपर में देख रहे हूँ ठीक है अच्छे खासे ठीक है मात्रा में आपको question अतर प्रदेश की सामान यान से देखने को मिलेंगे ग्राम बिकास बाले पार्ट में ही नाम है उसका सिर्फ ग्राम सामाज बिकास ग्रामीड जानकारी question mix रहते हैं उसमें UPG के के ग्राम बिकास के और basic अगरी culture के clear चले next question देखते है इंद्रा आवास योजना जो एक केंद्र समर्थित योजना है का राज सरकार के साथ लागत सहभाजन अनुपात क्या है तो दोस्तों question number 87 का उत्तर हो जाएगा अपना 75 अनुपात 20 तो अधी 75 अनुपात 25 ठीक है भू किर्शी का record कौन सा है ठीक है तो इन चार में से भू किर्शी का record कौन सा है कौन सा है भहिया गिर्दावरी है अपना उत्तर इसका ठीक है चली next question देखते है एक बिस्बा का एक बिगा से अनुपात क्या बहुत सारे यार इसमें question repeat हुए है आपके paper में एक और बीस में उत्तर हो जाएगा एक एकड कितने बरगज के बराबर होता है और तालीस सो चालीस उत्तर हो जाएगा आपका एन आर इजीपी National Rural Employment Guarantee Program ठीक है राष्टे ग्रामी डोजगार गारंटी कारिकरम इसका उत्तर अपना हो जाएगा जिलास पतालों के लिए ठीक है भारतिय लोक स्वास्थ मानकों के अनुसार 10 लाग जन्संग्या वाले प्रितेक जिले में कम से कम कितने बिस्तर होने चाहिए यानि कि जो अपना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल रहता है गवर्वर्मेंट का उसमें 10 लाग की जन्संग्या पर कम से कम कितने बैड उपलब्द होने चाहिए यानि कि कितने मरीज कम से कम आ जाए तो 300 अपना उत्तर हो जाएगा ठीक है कहीं कहीं इसका आंसर 350 लखा है लेकिन जो यूपी टपल ऐसी की आंसर किया थी उसके अकॉर्डिंग 300 इसका उत्तर होगा ठीक है चलिए नेक्स्ट कॉस्चन देख लेते हैं घरेलू ब्यक्तिगत सौर जल हीटर के लिए आर्थिक सहायता योजना के अंतरगा उत्तरप्रदेस राज्य में क्या प्रूत्साहन दिया जाता है बट्टा दिया जाता है उस पर कुछ ठीक है यानि की जी बेट उत्तरप्रदेस की प्रमुख व्याबसायक फसल कौन सी है ठीक है तो प्रमुख व्यवसायक फसल तो अपनी गन्ना होनी चाहिए इसमें 94 हाँ गन्न नहीं है इसका अंसर ठीक है एक ग्राम पंचायत में ग्राम के बाड़ों से चुने हुए कितने सदश होते हैं जिन्हें पंच कहा जाता है तो दोस्तों देखो कहीं कहीं इसका उत्तर आपको एक से पांच मिल जाएगा ठीक है कहीं कहीं आपका साथ से सत्तरा मिल जाएगा ये क्या ये डिपेंड करता है उस गाउं की जन्संग कहा पे जैसे 1000 जनसंख्या पर अलग होते हैं 2000 पर अलग होते है 3000 से जादा पर अलग होते है ग्राम बगास बाले पार्ट में हम लोग पूरा पड़ेंगे इसको ठीक है? यह कॉस्चन यहीं चूटे गई नहीं आपका अगर आप ग्राम बगास की पूरी और सभी High Court के जो मुख्य नयदीस रहते हैं, उनके जजों की न्यक्ति, किलियर 96 का अपना भारत का राश्टपती हो जाएगा, ठीक है इसमें राश्टपती प्रधान मंतरी की भी करते हैं, सुप्रीम कोट के जो मुख्य नयदीस रहते हैं, राजपाल की भी करते हैं, यूनि की भी करते हैं CIC जो मुख्य सूचनायक्त रहते हैं उनकी भी करते हैं UPSC की अध्यक्ष की भी करते हैं ठीक है यह कुछ important point हो गए जो मैंने आपको बताए अगला देखें दोस्तों उत्तर प्रदेश में एक बर्ष में नियुनतम कितनी ग्राम सभा की मीटिंग होनी चाहिए नियुनतम की बारे में बात की गई है तो कम से कम 12 महीने में कम से कम 2 होनी चाहिए क्योंकि प्रतेक 6 महा में एक अनिबार रहती है कि 6 महा से अधिक ठीक है स अंचायत का सदश्य बनने के लिए नियूंतम आयू 21 बर सुनी चाहिए लोक सभाक अगर आपको सदश्य बनना है या 25 बर सुनी चाहिए राजसभाक अगर आपको सदश्य बनना है 30 बर सुनी चाहिए अगर आपको राश्टपती राजपाल बनना है राश्टपती बनना है त पर बच्चों के नियून भार की प्रितिशत्ता का आंक लंग किस आबरती पर करना चाहिए नियून भार की प्रितिशत्ता का आंक लंग होना चाहिए अर्दबार्शिक रूप से एक है option number A अपना उत्तर हो जाएगा मंदरेगा की अंतरगत सामगरी संगठक के मामले में केंदर और राज सरकार अंद्वारत किये गए निधी करन का अनुपात यानि की केंदर कितने पैसे देता है मंदरेगा की अंतरगत और राज सरकार कितने पैसे देती हैं तो 75 अनुपात 25 में बित्त खर्च करती हैं जैसे म जाना कुछ टफ था नहीं है, ठीक, ग्राम बिकास वाला गर मैं कहूं, अगर आप क्लास लेते हैं, तो देखो इसमें से बहुत सारे कौस्चन ग्राम बिकास के नपड़ जाते हैं आपसे, ठीक है, जो प्रीवियस पैर्टन था, उसी के अनुसार नोट्स भी प्रपैर किये हम लोगों ने उसी के अनुसार क्लास भी चल रही हैं, ठीक है, अगर आप चाहें, क्लास इसको देख सकते हैं, अगराम बिकास वाला पार्ट अपना कवार अच्छे से कर सकते हैं, साधी साथ प्रेक्टिस सेट का मैं बताया है, जो लोग अच्छे से प्रेक्टिस करना चा झाल झाल